करोना काल में सूखी खासी परसानी का सबब बन सकती है करोना के एक लच्छड में सूखी खासी भी सामिल है मौसम में जरावी बदलाव और ठंडी चीजों का अधिक सेवन करने सी सूखी खासी की परसानी हो सकती है खासी होने पर गले में खरास और गले में दढर की शिकायच रहती है यह जल्दी खासी का उपचार न किया चाए तो खासते-खासे सीने में दर्ध हो लगता है इस समय जदा दर लोगों को सुखी खासी वायल संक्रवण के कारण गले की सर देया फ्लो के कारण हो रही आप भी सूखी खासी से परसान हैं तो हम आपको कुछ घरेलो इलाज के बारे में बताते हैं जिनें अब अपना कर सूखी खासी से निजात पा सकते हैं सहथ का करेश सेवन सहथ में एंटी ऑक्सिडेट, एंटी बैक्टेरियल और एंटी फंगल गुड़ पाए जाते हैं इनी गुड़ों के वज़े से या सूखी खासी के साथ साथ गले की खराज से भी छुटकारा दिला देता है इसके लिए एक गिलास गरम दूद में एक चमर सहथ डाल कर पिए तुलसी का सेवन कर सकते हैं और शद्य गुरों से भरपूर तुलसी का सेवन कर की भी सूखी खासी को आप बाई बाई कह सकते हैं इसके लिए तुलसी की पतियों को पानी में उबाल कर इसका काढ़ा पिये अद्रक से सुखी खासी का उपचार जल से जल किया जा सकता है अद्रक ना सिफ इम्यूटी को बूस्ट करती है बलकि खासी का भी उपचार करती है एक चमश अद्रक की रस के साथ आप सहत मिला कर शार सकते है इससे आपकी सुखी खासी जल से जल खतम हो जाएगी